Welcome back to our YouTube channel Tech Guide Wasim. तो आज की वीडियो में आपको दिखाएंगे कि अगर आपने Domicile Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया है तो उसका एप्लीकेशन स्टेटस चेक कैसे करोगे, क्योंकि जेके ई सर्विसेज के पोर्टल पे एक ऑप्शन आ रहा था चेक स्टेटस का, तो अब वो पोर्टल से हटा दिया गया है। तो इस वीडियो में आपको दिखाएंगे कि अगर आपने Domicile Certificate के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया है तो आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस चेक कैसे करोगे, और साथ में आपको ये भी दिखाएंगे कि अगर आपने Domicile Certificate के लिए अप्लाई कर दिया है, आपको एक महीने से ज़्यादा टाइम हुआ है, किसी को पंद्रह दिन, किसी को बीस दिन, अगर आपका Domicile Certificate अभी तक इशू नहीं हुआ है तो इस वीडियो में आपको ये भी दिखाएंगे कि आप अपना ग्रीवेंस सबमिट कैसे करोगे। उसके बाद आपका जो Domicile Certificate है वो इशू कर दिया जाएगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सबसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि आपको और भी हेल्पफुल कंटेंट पहुंच सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा जेके ई सर्विसेज। जेके ई सर्विसेज सर्च करने के बाद यहाँ पे आपके सामने जो पहली वेबसाइट आ रही है जेके ई सर्विसेज की, तो उसके नीचे आपको एक ऑप्शन आ रहा है चेक स्टेटस का। मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, वहां से आप क्लिक करके डायरेक्टली साइट पे आ जाओगे और आप अपना जो सर्ट-, Domicile Certificate स्टेटस है वो चेक कर सकते हो। उसके बाद आपको चेक स्टेटस पे क्लिक करना है। चेक स्टेटस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको अपना जो एप्लीकेशन आईडी है, जब आपने Domicile Certificate सबमिट किया था तो आपको एक एप्लीकेशन आईडी जनरेट हुआ था, आपको यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी डालनी है। उसके बाद आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे कि देख सकते हो मैंने एक Domicile Certificate अप्लाई किया था, वो जो है वो वेरीफाई हो गया है और डिटेल्स रिमार्क हो गया है। अब ये एप्लीकेशन मैं डाउनलोड कर सकता हूँ। अगर आपका एप्लीकेशन अभी तक वेरीफाई नहीं हुआ है और आपको इश्यू नहीं किया, आपको एक और ऑप्शन है, आप अपना जो ग्रीवेंस है वो डाल सकते हो कि आपका जो Domicile Certificate है वो इशू किया जाए। उसके बाद आपको फिर से लॉगिन वाले पेज पे आ जाना है। लॉगिन वाले पेज पे आने के बाद आपको यहाँ पे अपना लॉगिन आईडी डालना है जो आपने क्रिएट किया था रजिस्ट्रेशन करते टाइम। उसके बाद आपको एक पासवर्ड फिल करना है। पासवर्ड फिल करने के बाद यहाँ से जो रोल है वो आपको सिटीजन सेलेक्ट कर देना है। उसके बाद आपको कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट कर देना है। उसके बाद आप सक्सेसफुली लॉगिन हो जाओगे। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है सिटीजन्स ग्रीवेंस एड्रेस एड्रेसल, तो आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डिपार्टमेंटल ग्रीवेंस सेलेक्ट कर देना है। डिपार्टमेंटल ग्रीवेंस सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको अपनी ग्रीवेंस डिटेल्स डालनी है। यहाँ पे आपको अपना एप्लीकेशन आईडी डालना है जो आपको जनरेट हुआ था जब आपने Domicile Certificate के लिए अप्लाई किया था। उसके बाद आपको यहाँ पे सब्जेक्ट डाल देना है कि आपकी जो Domicile Certificate है वो इशू कर दो। आपको एक रिक्वेस्ट करनी होगी कि हमारी जो Domicile Certificate है वो इशू कर दो। उसके बाद आपको यहाँ पे कंसर्न लिखना है कि Domicile Certificate हमारी इशू कर दो, आपको नीड रहेगी किसी चीज़ के लिए या आपको कहीं ज़रूरत है scholarship के लिए या एम्प्लॉयमेंट के लिए, जिसके लिए भी आपको ज़रूरत है तो आपको यहाँ पे कंसर्न लिखना है कि Domicile Certificate जो है वो हमें नीड है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेम ऑफ सर्विसेज में application for domicile certificate select करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी वही डालना जिस पे आप एक्टिव हो और आपको मेल आएगा। उसके बाद उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको दिखाएगा ग्रीवेंस डिटेल सबमिटेड सक्सेसफुली, तो आपको यहाँ पे टिकट नंबर आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो टिकट नंबर है नोट कर देना है, क्योंकि आपको इसके बाद ये टिकट नंबर जो है आप अपना अगर स्टेटस चेक करना चाहते हो तो आप अपना जो स्टेटस है टिकट नंबर डाल के चेक कर सकते हो। उसके बाद आपको कुछ टाइम वेट करना है। वेट करने के बाद आपको तीन चार दिन के बाद आपकी जो Domicile Certificate है वो इशू कर दी जाएगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है, किसी चीज़ में भी आपको हेल्प चाहिए तो मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो या मुझे comment कर देना, आपकी पूरी हेल्प की जाए। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो में। तो guys thank you for watching this video.